Hello friends, welcome to my channel Shiwani's foods. आज मैं आपको Spicy gobi manchurian बना के दिखाने वाली हूँ। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इसे आप स्टार्टर में खा सकते हैं या आप चपाती के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए गोभी। देखिए ये मैं गोभी ली हूँ और इसे मैंने काट लिया है। देखिए मैं इसे छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ, ज़्यादा भी छोटा नहीं की हूँ, आप देख सकते हैं। तो इसे मैंने पहले अच्छे से धोल दिया है और इसके बाद मैं उबलते हुए पानी में इसे डालूँगी। इसे हमें पकाना है पानी में। इससे क्या होगा कि हमारा गोभी साफ़ भी हो जाएगा और ये पक भी जाएगा। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, मुश्किल से पाँच से सात मिनट। तो मैं इसे कवर करके रख दे रही हूँ। तो ये हमारा गोभी पक जाएगा पाँच से सात मिनट में। देखिए ये पक चुका है। इसे हमें इतना नहीं उबालना है कि ये टूटने लगे, तो इन बात का ध्यान रखना है। तो दूसरी तरफ चलते हैं। तो ये मैं ली हूँ मैदा एक कप और कॉर्नफ्लावर एक कप, और इसमें मैं डाल रही हूँ नमक वन टीस्पून, और ये मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ हाफ टी स्पून और ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून। और इसे मैं पानी डाल के इसे एक घोल बनाऊंगी, इसका एक पैक बनाऊंगी। देखिए नमक इसमें हमें ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ना हो, क्योंकि नमक हर चीज़ में थोड़ा-थोड़ा डल रहा है तो नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए नमक हमें ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए मैं गोभी को जो रखी थी अब इसमें इसमें डालूंगी। देखिए ध्यान से डालना है कि गोभी एकदम टूट ना जाए, गोभी का हमें शेप वही रखना है। तो देखिए अब इसे मैं आहिस्ते आहिस्ते इसे मैं मिलाऊंगी कि गोभी में सारा ये जो पेस्ट है आपस में मिल जाए। तो देखिए हमारा गोभी का पेस्ट आपस में मिल चुका है। तो अब मैं इसे तेल में फ्राई करूंगी। तो देखिए ये मैं गरम तेल ली हूँ, ये हाई फ्लेम पे मैं इसे अभी तलूँगी। तो देखिए इसे मैं फ्राई कर रही हूँ, एक एक करके मैं सब डाल दे रही हूँ। देखिए ये मैं हाई फ्लेम पे ही कर रही हूँ, मैं इसे लो या मीडियम फ्लेम पे नहीं की हूँ, हाई फ्लेम पे ही पका रही हूँ। तो देखिए इसका कलर एकदम अच्छा गोल्डन कलर ना हो जाए तब तक इसे हमें पकाते रहना है। तो देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। तो इसे अब मैं निकालूंगी। ये करने में हमें लगा है पाँच से सात मिनट, इसे भी हमें पकाने में लगा है, इतना ही एक ही टाइम लगा है जितना उबालने में लगा। तो उसी तेल को देखिए मैं कम करके वन टीस्पून तेल कर दी हूँ और इसमें मैं मिर्च डाल रही हूँ। ये मैं दो मिर्च ली हूँ और इसे मैंने चॉप्ड कर दिया था। इसे एक मिनट हमें पकाना है। ये मैं मीडियम फ्लेम पे सब कुछ कर रही हूँ प्रोसेस। तो इसे देखिए एक मिनट तक इसी तरीके से करके फिर इसके बाद मैं इसमें प्याज डालूँगी। मैंने प्याज को छोटे टुकड़ों में काट दिया था, मैं एक प्याज ली हूँ।
देखिए, अब इसे भी हमें पकाना है। इसे मुझे आ, कलर चेंज करने तक पकाना है। इसे मैं लाल कलर नहीं करूँगी, बस इसका कलर चेंज हो जाए उतना ही हमें इसे पकाना है। तो देखिए ये पक चुका है। तो इसमें मैं अब शिमला मिर्च डालूँगी। शिमला मिर्च को भी मैंने एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। मैं एक शिमला मिर्च ली हूँ। आप चाहे तो इसमें और भी सारे वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, जैसे बीन्स। तो पर मैं इसमें कुछ नहीं डाल रही हूँ। इसे मैं थोड़ा ढक के इसे थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी। ये मैं लो फ्लेम पे पकाऊंगी। तब तक मैं एक पानी ली हूँ एक कप, और उसमें कॉर्नफ्लावर वन टेबल स्पून करके इसे एक घोल बना ले रही हूँ, क्योंकि इसे हमें बाद में यूज़ करना है। तो इसे मैं पहले बना के रख दे रही हूँ। इससे हमारा जो ग्रेवी रहेगा, ग्रेवी तो होता नहीं है, ये चटपटा बनाने के लिए आपस में गाढ़ा रहे इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए कुछ देर बाद मैं देखने जा रही हूँ। देखिए हमारा शिमला मिर्च पक चुका है। तो इसमें मैं थोड़ा मसाला ऐड करूँगी इसे मिला के। अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पे कर चुकी हूँ। तो इसमें मैं धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, मिर्च डाल रही हूँ लाल मिर्च हाफ टी स्पून। इसके अलावा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ब्लैक पेपर, ये मैं वन थर्ड टी स्पून ऐड की थी, और नमक स्वाद अनुसार डाले। इसमें मैं मिर्च पहले भी ऐड कर चुकी हूँ तो इसीलिए मैं मिर्च इसमें थोड़ा कम डाली हूँ। अब इसमें मैं डालूँगी सोया सॉस, ये मैं one table spoon soya sauce डाल रही हूँ। इसके अलावा रेड चिली, रेड चिली भी मैंने वन टेबल स्पून डाला है। और इसके बाद मैं सॉस डाल रही हूँ, मतलब टमाटो केचप, तो वो मैं टेबल दो टेबल स्पून डालूँगी। टमाटो केचप थोड़ा हमें डाल, ज़्यादा डालना है। तो इसे मैं मिलाऊँगी। थोड़ा सा मिलाने के बाद मैं इसमें वन टीस्पून शुगर ऐड कर रही हूँ। ये शुगर पाउडर है, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। ये ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें, ये ऑप्शनल है, पर इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। तो इसे अब मैं मिलाऊँगी। मिलाने के बाद मैं इसमें अब जो मैं फ्राई करके गोभी को रखी थी मैं इसमें ऐड करूँगी। तो अब इसे भी अच्छे से मैं मिलाऊँगी। ये मैं मीडियम फ्लेम पे कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिलाने के बाद इसमें मैं धनिया डालूँगी, धनिया पत्ती। तो देखिए धनिया पत्ती मैं डाल दी हूँ। और इसके साथ जो मैंने कॉर्नफ्लावर का ये जो पेस्ट बनाया था मैं उसमें डालूँगी। ये चाहे तो आप स्टार्टिंग में भी डाल सकते हैं, पर मैं इसे लास्ट में डालती हूँ कि अंदाज़ रहता है कि हमें कितना डालना है। इसके बाद इसे दो मिनट तक मैं मिलाऊंगी और ये हमारा बन के मंचूरियन तैयार हो जाएगा। तो देखिए हमारा मंचूरियन बन के तैयार है। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अगर पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएं मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए। तब तक अपना ख्याल रखें और इंतज़ार करें मेरे अगले वीडियो का।